हेलो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जनन चैप्टर का दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। तो इसका जो है अति लघुत्तरीय और लघुत्तरीय प्रश्न जो है हम बहुत अच्छे तरीके से समझा समझा के करवा चुके हैं, और अगर आप अभी तक उसको नहीं देखे हैं तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, क्योंकि जनन चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके जीवन के लिए भी और एग्जाम के दृष्टिकोण से भी। तो उसका लिंक जो है हम डिस्क्रिप्शन में देखिए दे दिए हैं, और यहाँ पे सामने में जब ख़त्म होगा ये वीडियो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का, तो अंतिम में यहाँ पे देखिए आपको एक जगह अति लघुत्तरीय एक जगह लघुत्तरीय शो करेगा, तो आप यहाँ से एक एक करके क्लिक करके देख लीजिएगा ये, क्योंकि एग्जाम के दृष्टिकोण से भी बहुत महत्वपूर्ण है और आपके जीवन के लिए भी, क्योंकि अगर देखिए पढ़ाई का मतलब है कि अपने जीवन से रिलेट करना, और ये जनन चैप्टर इस तरह से है जो आपको सिखाएगा कि ज़िंदगी में कैसे क्या करना चाहिए, मतलब अपने शरीर के बारे में सिखाएगा, ठीक ना। तो चलिए हम लोग जल्दी से इसको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का भी उत्तर जानते हैं और इसमें भी सीखते हैं। चलिए देखिए पहला क्वेश्चन है कि विभिन्न प्रकार के अलैंगिक जनन का सचित्र एवं संक्षिप्त विवरण दे। देखिए इसका उत्तर हो जाएगा कि अलैंगिक जनन में अकेला जीव ही अपनी संतति पैदा करता है। जो अलैंगिक जनन होता है इसमें देखिए अलैंगिक जनन के बारे में हम लघुत्तरीय प्रश्न बहुत अच्छे तरीके से बता चुके हैं, उसमें समझा चुके हैं कि अलैंगिक जनन क्या होता है, कैसे होता है, नहीं होता है, सब बता चुके हैं उसमें। इस प्रक्रिया में नर तथा मादा युग्मकों का निर्माण नहीं होता। अलैंगिक जनन की कई विधियाँ जैसे विखंडन, मुकुलन, खंडन, बीजाणुओं द्वारा कायिक प्रवर्धन आदि। अब इसमें भी देखिए अगर वही चीज़ को फिर समझाने लगेंगे ना तो ये वीडियो जो है कम से कम पचास साठ मिनट का हो जाएगा, तो इतना लॉन्ग फिर आप लोग देखना भी नहीं पसंद करते हैं। इसलिए जो है अधिक कुछ जो है लघुत्तरीय में बहुत अच्छे तरीके से बता चुके हैं, और कुछ कुछ जो छोड़ चुके हैं जो कि लघुत्तरीय क्वेश्चन में नहीं था वो हम दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन में आया है वो प्रश्न, तो उसको अच्छे से समझाएंगे। बाकी जो लघुत्तरीय में बता चुके हैं वो फिर से बार बार क्यों बताएं हम। देखिए अलैंगिक जनन की विधियाँ देखिए विखंडन, विखंडन देखिए हम ये बता चुके हैं वहाँ पे कि विखंडन में क्या होता है, जब पूर्ण, जब जीव पूर्ण रूप से विकसित हो जाता है तब यह दो भागों में विभाजित हो जाता है। पहले केंद्रक का विभाजन होता है, उसके बाद कोशिका द्रव्य का। विखंडन के द्वारा जब दो जीव बनते हैं तो उसे विखंडन कहते हैं, ठीक ना। जैसे अमीबा, इसका याद रखिएगा। <clears throat> देखिए मुकुलन द्वारा है, मुकुलन द्वारा देखिए कैसे बनता है, आप लोग इसका भी देखिए जो उत्तर ना आप लोग कॉपी में इसको नोट कर लीजिएगा। इसको देखिए लघु उत्तरीय बहुत अच्छे तरीके से हम समझा चुके हैं कि लघु मुकुलन क्या होता है, और इसका देखिए खंडन भी देखिए हम समझा चुके हैं उसी में, उसी में जो है ये भी समझा चुके हैं कि, कि देखिए खंडन में क्या होता है कि इस विधि में दो जीव आ, मतलब जीव दो या अधिक खंडों में टूट जाते हैं और ये खंड वृद्धि करके पूर्ण विकसित बन जाते हैं, जैसे स्पाइरोगोरिया तथा चपटे कृमि, समझे। यानी कि दो खंड में क्या होता है ये टूट जाता है, दो खंड में क्या होता है ये टूट जाता है, और टूटने के बाद क्या होता है ना कि ये फिर से वृद्धि हो जाता है, फिर से ये मतलब बढ़ जाता है, और इसी को क्या कहते हैं हम लोग, खंडन कहते हैं। ये किस में होता है, तो स्पाइरोगोरिया में होता है तथा चमटे कृमि में होता है।
इसका देखिए जीवाणुओं द्वारा, तो जीवाणुओं द्वारा देखिए कैसे होता है कि बीजाणु कोशिका की विरामी अवस्था, इसमें प्रतिकूल परिस्थिति में कोशिका की रक्षा के लिए उसकी चारों ओर एक मोटी भित्ति बन जाती है। अनुकूल परिस्थिति में मोटी भित्ति टूट जाती है और बीजाणु समय, बीजाणु समान विधि से जनन करता है और वृद्धि के, वृद्धि करके पूर्ण विकसित जीव बन जाता है। इस विधि द्वारा जनन करने वाले कुछ उदाहरण है, मतलब कौन कौन जन्म लेते हैं, तो म्यू, म्यूकर हो गया, फर अथवा मांस, ये सभी जो है जन्म लेते हैं इस तरह से। देखिए दूसरा नंबर क्वेश्चन, जो पहला नंबर क्वेश्चन था ना, इसमें जो है सभी जो है लघु उत्तरीय क्वेश्चन में आया था एक करके, तो उसको वहीं पे समझा दिए। तो फिर यहाँ पे समझाने लगेंगे तो अभी बताएं कि बहुत टाइम लग जाएगा, इसलिए जो है कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पे जो लघु उत्तरीय में बता चुके हैं यहाँ पे छोड़ते हुए जाएंगे हम। दूसरा नंबर क्वेश्चन देखिए कि ऊतक संवर्धन कैसे संपन्न होता है, कायिक प्रवर्धन के लाभों का उल्लेख करें। देखिए इसका उत्तर हो जाएगा, इस विधि में पौधे ऊतक के एक छोटे से भाग को काट लेते हैं, ठीक है ना, क्या करते हैं, छोटे से भाग को क्या करते हैं, काट लेते हैं। इस ऊतक को उचित परिस्थितियों में पोषक माध्यम में रखते हैं। ऊतक से एक अनियमित ऊर्ध्व ऊर्ध्वसा बन जाता है जिसे कैलस कहते हैं। कैलस का उपयोग पुनः गणन में किया जाता है। इस ऊतक का छोटा सा भाग किसी अन्य माध्यम में रखते हैं जो पौधे विभेद की प्रक्रिया को उत्तेजित करता है, उत्तेजित करता है, ठीक ना। इस पौधे को गमले या भूमि में लगा दिया जाता है, उनको परिपक्व करने तक वृद्धि करने दिया जाता है। ऊतक संवर्धन से आजकल आर्किड, गुलदाउदी, शतावरी तथा बहुत से अन्य पौधे तैयार किए जाते हैं। देखिए इससे देखिए लाभ क्या होता है, देखिए आप लोग इससे देखिए लाभ होता है कि फलों द्वारा उत्पन्न उन सभी बीज समान नहीं होते, परंतु कायिक जनन द्वारा उत्पन्न पौधों में पूर्ण समानता होती है। कायिक प्रवर्धन, देखिए कायिक प्रवर्धन क्या होता है कि अगर पौधे को जो है हम लोग ना पौधे के कुछ भाग को, तना को या तो जड़ को या तो पत्ती को काट के अगर रोप देते हैं और फिर वह उत्पन्न हो जाता है, यानी कि फिर वह जनन कर जाता है, वृद्धि हो जाता है, तो उसको कायिक प्रवर्धन कहते हैं। जैसे आप लोग गुलाब का फूल, गुलाब का पेड़ देखेंगे, उसका देखिए आप एक तना काट के लगा दीजिए, देखिए वो हो जाता है, है ना। मुनगा का पेड़ देखेंगे, मुनगा गांव में होता है ना, मुनगा आप लोग खाए होंगे शायद, या तो नहीं भी खाए होंगे, अगर शहर से होंगे तो नहीं, अगर गांव से होंगे तो आप लोग तो सभी जानते होंगे। मुनगा का जो पेड़ होता है उसका देखते हैं कि टहनी जब कटता है, यानी कि जो तना कटता है, तो उसको बस ज़मीन में ऐसे करके गाड़ दिया जाता है, बस वो हो जाता है ना, वो हो जाता है। तो उसी को हम लोग कायिक प्रवर्धन कहते हैं। देखिए इसमें दूसरा है कि कायिक जनन द्वारा नए पौधे थोड़े समय के ही, थोड़े समय में ही प्राप्त हो जाते हैं। कायिक जनन के द्वारा जो है थोड़े समय से ही क्या होते हैं, पौधे जो है नया पौधा प्राप्त हो जाते हैं। जैसे मुनगा ही देखिए ना, इतना मान चलिए हम इतना बड़ा जो है रोप दिए, उसको क्या किए, मान चलिए इतना बड़ा हम मुनगा का पौधा जो है तना को जो है रोप दिए। अब यहाँ से पत्ता फेंकने लगेगा तो देखिए दस पंद्रह दिन या एक महीना में क्या होगा, पत्ता फेंक देगा सब, तो तुरंत देखिए कितना बड़ा हो गया है ना, कितना बड़ा पौधा हो गया। यानी कायिक प्रवर्धन में जो होता है थोड़े समय में ही पौधे जो है प्राप्त हो जाते हैं।
अब देखिए तीसरा देखिए है यहाँ पे कि वे पौधे जो बीज द्वारा सरलता से प्राप्त नहीं किए जा सकते हैं कायिक जनन द्वारा प्राप्त किए जाते हैं। जैसे देखिए केला, केला का भी देखिए बीज नहीं होता, उसका तो तना ही रोपा जाता है। अंगूर, गन्ना, ये सभी का क्या हो जाता है, तना ही रोपा जाता है, ठीक। अब देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन है, परागकण से लेकर बीज बनने तक की क्रिया को संक्षेप में उद्धत करें, यानी संक्षेप में हमको बताना है, ठीक ना। तो इसको देखिए आप लोग क्या कीजिएगा ना, कॉपी में नोट कर लीजिए, क्योंकि ये परागकण वाला जो क्वेश्चन है ये लघु उत्तरीय में हम बतवा चुके हैं, बता चुके हैं लघु उत्तरीय में। तो आप लोग इसको जो है यहाँ पे नोट कर लीजिए। बाकी अगर समझने की देरी है तो समझने अगर चाह रहे हैं आप तो लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखिएगा, जो कि उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं ना, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं, ठीक ना। इस तरह का क्वेश्चन लघु उत्तरीय में था, लघु उत्तरीय में था, मतलब इतना बड़ा बड़ा आंसर नहीं था, क्वेश्चन इसी टाइप का था, लेकिन आप वहाँ पे देखिएगा तो समझ जाइएगा सब। तो इसको आप लोग जो है कॉपी में नोट कर लीजिएगा। बाकी देखिए चौथा नंबर क्वेश्चन जो है, देखिए चौथा नंबर क्वेश्चन भी देखिए वहाँ पे था इसी टाइप का, बट यहाँ पे देखिए कुछ जो है हम समझा देते हैं। पादप में लैंगिक एवं अलैंगिक जनन के विभेदों का वर्णन अधि विवरण दे। पादप मतलब आप समझते हैं, पादप मतलब होता है पेड़ पौधा, पादप मतलब पेड़ पौधा, यानी कि इसका कहने का मतलब है कि पेड़ पौधा में लैंगिक एवं अलैंगिक जनन के विभेदों का विवरण दे, यानी इसके बारे में हमको बताना है। तो देखिए क्या हो जाएगा, अलैंगिक जनन तो हम लोग शुरू में ही देख चुके हैं, इसका फर्स्ट क्वेश्चन में ही कि अलैंगिक जनन में क्या होता है। अलैंगिक जनन में देखिए द्विखंडन होता है, बहुखंडन होता है, मुकुलन होता है, खंडन होता है बीजाणुओं द्वारा तथा कायिक प्रवर्धन होता है। ये सभी तो हम लोग देख चुके हैं। जब पौधे को कोई कायिक भाग जैसी पत्ती, तना और जड़ नया पौधा पैदा करता है तो इस क्रिया को कायिक प्रवर्धन कहते हैं। देखिए हम लोग कायिक प्रवर्धन भी पहले देख चुके हैं ना। कुछ पौधे जैसे अमरूद अथवा शकरकंद की अपस्थानिक जड़ों पर छोटी छोटी कलियां होती है जिनसे नए पौधे उत्पन्न होते हैं। जैसे अमरूद का पेड़ देखेंगे ना आप लोग, अमरूद का पेड़ जब देखिएगा ना तो जहाँ पे ये ज़मीन से जुड़े हुए रहते हैं, यानी कि जहाँ पे इसका जड़ रहता है ना, वहाँ पे देखिएगा छोटे छोटे फिर से उगने लगते हैं अमरूद का पौधा, है ना। तो उसी देखिए इसको जो है और उस, उसी तरह से जो है कि किस में होता है, उसी तरह से किसमें होता है, तो शकरकंद में भी होता है। उसी को हम लोग कायिक प्रवर्धन कहते हैं। उसी को क्या कहते हैं हम लोग, कायिक परिवर्धन कहते हैं। चलिए इसको जो है आप लोग नोट कर लीजिएगा इसको। देखिए ये सभी जो है समझाए हुए हैं, तो आप बार बार समझाने में अच्छा नहीं लगता हमको। अब देखिए हाँ, ये देखिए पाँचवां नंबर क्वेश्चन देखिए, ये नहीं उसमें था लघु उत्तरीय क्वेश्चन में, और ये जो है कन्फर्म, कन्फर्म एकदम सौ परसेंट, सौ परसेंट आपको गारंटी देते हैं, सौ क्या एक सौ एक परसेंट गारंटी देते हैं कि दो हज़ार चौबीस के एग्जाम में ये टपकेगा। दो हज़ार चौबीस के एग्जाम में क्या होगा, ये टपकेगा, दो हज़ार चौबीस के एग्जाम में टपकेगा। आप लोग जो है मेरे आवाज़ को रिकॉर्ड करके रख सकते हैं, मेरी आवाज़ को जो है रिकॉर्ड करके आप रख सकते हैं। देखिएगा दो हज़ार चौबीस में टपकेगा तो टपकेगा तो टपकेगा, मतलब कि एकदम हम बोल सकते हैं कि ये जो क्वेश्चन है इस बार बिहार बोर्ड में जो दो हज़ार चौबीस का एग्जाम आएगा तो इसमें कंफर्म आएगा तो आएगा। इसलिए आपको एकदम इसको रट जाना अच्छे से कि पुष्प की अनुदैर्ध्य काट का एक स्वच्छ नामांकित चित्र बनाए। अच्छा, आप लोग के लिए एक चीज़ और कि आप लोग के लिए जो है हम ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव जो क्वेश्चन एंड सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है उसका जो है हम लोग वी वी आई क्वेश्चन हम करवा रहे हैं। वी वी आई क्वेश्चन क्या करवा रहे हैं, करवा रहे हैं। अगर आप वो नहीं, इसके बारे में नहीं जान रहे तो आपको जानना चाहिए, डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, एक व्हाट्सअप लिंक आपको मिलेगा। व्हाट्सअप लिंक पे आप क्या कर सकते हैं, वहाँ पे जाके ज्वाइन हो जाइए। आपको वहाँ पे कमेंट करने का भी ऑप्शन है, आप कमेंट भी कर सकते हैं, मैसेज भी कर सकते हैं। अगर कुछ ज़रूरी काम रहा या तो कोई ऐसा प्रश्न हो जो आपको समझ में नहीं आ रहा, आप हमसे तुरंत पूछ सकते हैं। अगर आप 12 बजे रात को भी अगर आप पूछेंगे ना तो आपको 12 बजे रात को भी आपको जवाब मिलेगा, अगर हम जगे हुए रहें तो, ठीक ना। तो आप वहाँ से जुड़ जाइएगा ज़रूर व्हाट्सअप ग्रुप से, और वहीं पे जो है सारे वीडियो का लिंक हम डालते हैं। ऑब्जेक्टिव जितना भी करवाते हैं, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव प्रश्न वी वी आई रहता है, सभी वी वी आई रहता है, ऐसे नहीं कि टाइम पास। हम ऑफलाइन क्लास भी चलाते हैं तो जो ऑफलाइन क्लास में देते हैं वो यहाँ भी देते हैं, ठीक ना। तो ऑफलाइन में तो हम अपना बेइज्जती नहीं करवा सकते ना, इसलिए सटीक आंसर देते हैं। और क्या करते हैं कि मतलब जो वी वी आई क्वेश्चन रहता है, क्वेश्चन बैंक को उलट पलट के कि क्या पूछने की संभावना। देखिए हम लोग को पढ़ाते पढ़ाते जो ना एक समझिए तो हैबिट हो गया, मतलब एक तरह से बोलिए तो मतलब आ, क्या बोलते हैं उसको, मतलब अंदाज़ा लग गया है कि हाँ किस तरह का क्वेश्चन पूछता है, ठीक ना। तो हम लोग को मालूम है, इसलिए जो है एक व्हाट्सअप ग्रुप बनाए हैं जो कि टॉपर्स के लिए, आप लोग ज्वाइन होइएगा ना तो उसका डीपी में दिखेगा Baal Study ऑनलाइन टॉपर्स के लिए, ऐसे इस तरह से लिखा हुआ रहेगा, नो टॉपर्स के लिए है। तो चलिए देखिए पाँचवा का हम लोग देख चुके हैं। पाँचवा का देखिए ये है, ये देखिए इसका उत्तर, ये है इसका उत्तर। देखिए ये जो है इसका फूल है। आप लोग जो ये फूल आएगा बनाने के लिए तो आपको इसको एकदम अच्छे से रट जाना है किस तरह से होता है, ठीक ना, किस तरह से होता है इसको रट जाना, और किसको क्या बोलते हैं ये भी याद रखिएगा। ये देखिए हो जाता है बीजांड, यहीं से देखिए जो पौधे होते हैं जन्म लेना स्टार्ट करते हैं, मतलब बढ़ना स्टार्ट होते हैं। ये देखिए इसका हो गया पंखुड़ी, ये जो साइड साइड ये सभी जो देख रहे हैं ना, ये सभी, ये सभी हो गया पंखुड़ी, ठीक ना। ये देखिए ये जो ऊपर में यहाँ पे देख रहे हैं कुछ, वहाँ पे देखिए इसको बोलते हैं हम लोग, देखिए यहाँ पे एक छाता जैसा दिख रहा है ना छोटा सा, उसको बोलते हैं परागकोश बोलते हैं, ठीक ना, ये परागकोश बोलते हैं। ये सभी जो है आप इसको जो है याद रखिएगा, इसको मतलब इतना बार बना लीजिए ना, कम से कम तो पचास बार बना लीजिए, पचास बार में भी ना भुलाइएगा, पचास बार बना लीजिए कैसे भी करके, बस आपको ये याद रहेगा। चलिए अब हम लोग छठा देखते हैं क्वेश्चन कि यौनारंभ या प्यूबर्टी के समय किशोर बालक बालिकाओं के शरीर में होने वाले परिवर्तन का वर्णन करें। देखिए ये सभी लघुत्तरीय क्वेश्चन में नहीं था, ये सभी लघुत्तरीय क्वेश्चन में नहीं था, तो इस, ये सभी को देखिए कोशिश करेंगे समझाने का। देखिए मतलब बोला जा रहा है कि किशोर अवस्था में, किशोर अवस्था में जो बालक बालिकाओं के जो शरीर में होने वाले परिवर्तन है उसको समझाना हमको, ठीक ना। इसका उत्तर देखिए हो जाएगा, किशोर अवस्था में होने वाले कुछ परिवर्तन बालक और बालिकाओं में एक समान होते हैं। बालक यानी लड़का और बालिका मतलब लड़की, दोनों में एक समान होते हैं। जैसे कांख एवं दोनों जांघों के बीच तथा बाएं जनांग के समीप बाल आने लगते हैं, टांगों तथा बाजुओं पर कोमल बाल उगने लगते हैं, त्वचा कुछ तैलीय होने लगते हैं। त्वचा जो है कुछ तैलीय तैलीय मतलब तेल जैसा कुछ कुछ थोड़ा सा लगेगा, चिपचिपा जैसा कुछ होने लगता है।
इस अवस्था में चेहरों पर फुंसियों का निकलना भी प्रारंभ हो जाता है, जिसको हम लोग पिंपल्स बोलते हैं। इन परिवर्तनों के अतिरिक्त किशोर बालक बालिकाओं के शरीर में अलग अलग प्रकार के कुछ परिवर्तन भी होने लगते हैं, जैसे किशोर बालिकाओं के स्तनों में उभार आने लगता है, ठीक ना। जो बालिकाएं होते हैं उसके स्तनों में क्या आने लगता है, उभार आने लगता है। स्तन के केंद्र में स्थित स्तनाग्र चारों चारों ओर, देखिए ये देखिए आप लोग ये हो सकता है नहीं समझे होंगे। देखिए बोला क्या कि किधर गया, अच्छा हाँ भूल गए हम। अच्छा हाँ देखिए यहाँ पे जैसे किशोर बालिकाओं के स्तनों में उभार आने लगता है, स्तन के केंद्र में स्थित स्तन स्तनाग्र स्तनाग्र यानी जो बीच में होता है ना की ओर त्वचा का रंग ज़्यादा ज़्यादा जो है गाढ़ा होने लगता है। मासिक चक्र प्रारंभ हो जाता है। मासिक चक्र जिसको ये देखिए बोलते हैं, पीरियड्स बोलते हैं ना, वो जो होता है स्टार्ट हो जाता है, ठीक ना। मासिक चक्र क्या होता है, कितने दिन का होता है ये, तो अट्ठाईस दिन का होता है। ये भी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में जो है पूछा जाता है। किशोर बालक में मूंछ और दाढ़ी का दाढ़ी का उगना प्रारंभ होने लगता है। स्वर स्वर यंत्र या लैरिक्स के परिपक्व के कारण आवाज़ में भारीपन आने लगता है। देखिए आवाज़ में भारीपन किसके कारण आता है, देखिए स्वर यंत्र और लैरिक्स, इसी के कारण जो है ना हम लोग का जो आवाज़ होता है उसमें भारी, जैसे बच्चा में देखिएगा आवाज़ बहुत अच्छा निकलेगा, थोड़ा थोड़ा जैसे जैसे बड़ा होते जाइएगा ना आवाज़ जो है भारी होते जाता है। किसके कारण होता है, तो आप लोग याद रखिएगा स्वर यंत्र, स्वर यंत्र या लैरिंक्स, ठीक ना। वृषण में नर युग्मक शुक्राणु बनने लगते हैं। वृषण यानी कि मानव में जो होते हैं ना उसको क्या बोलते हैं आप लोग समझ रहे होंगे। तो वृषण में नर युग्मक शुक्राणु बनने लगते हैं। नर मैथुन अंग शिश्न के आकार में कुछ वृद्धि होने लगते हैं। मैथुन अंग मतलब आप आप लोग समझिए, मासिक भावनाओं के प्रभाव से कभी कभी शिश्न के आकार में सामान्य से ज़्यादा अस्थायी वृद्धि तथा कठोरता आने लगती है, ठीक ना। आप लोग ये देखिए ज़्यादा समझाने का मतलब इसमें कुछ <laughs> आप लोग समझ रहे होंगे। सातवां का क्वेश्चन, सातवां क्वेश्चन देखते हैं कि पुरुष के आंतरिक जनन अंगों का वर्णन करें। पुरुष को जो है आंतरिक जनन अंगों का जो है वर्णन करना। चलिए इसको देखते हैं। इसका उत्तर हो जाएगा वृषण। वृषण मतलब आप समझ गए होंगे। मनुष्य में एक जोड़ी वृषण होते हैं जो वृषण कोश में बंद रहते हैं। वृषण में शुक्राणु उत्पन्न होते हैं। वृषण से शुक्राणु निकलने के बाद लगभग 48 घंटे तक जीवित रहते हैं, ठीक ना। जो स्पर्म जो होता है ना वो कितने देरी तक रहता है जिंदा, तो लगभग 48 घंटे तक। उसके बाद जो है वो क्या होते हैं, मर जाते हैं। शुक्राणुओं का निर्माण शुक्रजनन कहलाता है। वृषण कोश शुक्राणुओं को शरीर के ताप से एक से तीन डिग्री सेल्सियस निम्न ताप प्रदान करते हैं। वृषण के कार्य देखिए, वृषण के क्या क्या कार्य होते हैं, शुक्राणु उत्पन्न करना होता है, नरलिंग हार्मोन टेस्टोस्टेरोन, टेस्टोस्टेरोन की उत्पत्ति तथा श्रावण, यह वृद्धि, यह वृषण देहगुहा में, देहगुहा में ही रह जाते हैं तो, तो बाध्यता उत्पन्न होती है, ठीक ना। अब, अब देखिए है एपिडिस, एपी, एपी रुक जाइए, एपिडिडिमिस यह एक नलिकार संरचना होता है जो वृषण के साथ मजबूती से जुड़ी रहती है। यह एक यह सेमिनिफेरस नलिकाओं से जुड़ी रहती है और शुक्राणुओं के लिए एक संचय घर का निर्माण करती है, एक संचय घर का कार्य करती है। ठीक है, चलिए अब देखिए शुक्राशय देखते हैं। ये देखिए क्या हो जाएगा, ये देखिए है कि एसिडिसी डिडिमिस से शुक्राणु वाहिनी द्वारा शुक्राणु शुक्राशय में आ जाते हैं, जहाँ से जहाँ ये पूरी तरह परिपक्व होते हैं तथा इनमें कुछ स्राव मिल जाते हैं। अब इसके आगे देखिए प्रोस्टेट ग्रंथि। प्रोस्टेट ग्रंथि यह ग्रंथि कुछ विशिष्ट गंध या स्राव स्रावित करती है जो कुछ जो कि शुक्र रस मिल जाते हैं। ये सभी देखिए आप लोग जो है कॉपी में इसको नोट करते जाइएगा। फिर है मूत्र मार्ग, इसको तो आप लोग समझ ही गए होंगे। यह वह मार्ग है जिसमें से होकर मूत्र बाहर निकलता है, ठीक ना। मूत्र मार्ग, यह मूत्र मार्ग एक पेशीय अंग से निकलता है जिसे शिश्न कहते हैं। शिश्न का उपयोग मूत्र करने के साथ साथ शुक्राणुओं को निकालने के लिए भी किया जाता है, ठीक ना। यानी कि शुक्राणु मतलब स्पर्म, ठीक ना। चलिए अब देखिए आठवां नंबर क्वेश्चन है कि स्त्री में लैंगिक चक्र का वर्णन करें। लैंगिक चक्र मतलब वही, इसको जो बोलते हैं हम लोग, देखिए पीरियड्स बोलते हैं, उसी को बारे में हम लोग देखते हैं। इसमें मासिक चक्र उसी को बोलते हैं। चलिए इसका उत्तर हो जाएगा स्त्रियों में मासिक धर्म। स्त्रियों में यह चक्र तेरह से पंद्रह वर्ष की आयु में प्रारंभ हो जाता है, ठीक ना। तेरह से पंद्रह वर्ष की आयु में क्या हो जाता है, ये प्रारंभ हो जाता है। यह यौ यौवनावस्था होती है। स्त्रियों में मासिक धर्म अट्ठाईस दिन का होता है। कितना दिन का होता है? अट्ठाईस दिन का जो ये होता है। अट्ठाईस दिन में बार बार ये इसका जो है मासिक चक्रण होते रहता है। अट्ठाईस दिन में जो बार बार आते रहता है और ये लगभग दो से आठ दिन तक ये रहता है। इसके बाद देखिए कि यही समय अंडाणु का पूर्ण जीवन काल होता है। इसकी अवस्थाएं निम्नलिखित है। देखिए किस तरह की अवस्थाएं हैं देखते हैं। पहला देखिए, एक से पाँचवें दिन तक पुराना अंडाणु रज्जु धर्म के समय बाहर आता है। रज्जु धर्म मतलब कहने का मतलब वही पीरियड्स, ठीक ना। रज्जु धर्म का मतलब पीरियड्स। देखिए क्या कह रहा है यहाँ पे कि एक से पाँचवें दिन तक पुराना अंडाणु जो है रजोधर्म के समय बाहर आता है। अंडाशय में नए अंडाणु की वृद्धि प्रारंभ हो जाती है। फिर छः से बारहवें दिन तक अंडाशय से अंडाणु परिपक्व होकर ग्राफियन फॉलिकल बन जाता है। फिर देखिए तेरह से चौदहवें दिन में क्या होता है, दिन में ग्राफियन फॉलिकल अंडाशय से बाहर आकर अंडवाहिनी में पहुंच जाता है, ये अंडोत्सर्ग कहलाता है। उसके बाद देखिए पंद्रह से सोलहवें दिन में क्या होता है कि वे अंडाणु अंडवाहिनी और फिर गर्भाशय में आकर शुक्राणु से मिलने की प्रतीक्षा करता है। यदि इस बीच निषेचित होता है तो अंडाणु युग्मनज में परिवर्तित हो जाता है, जो विकास करके नौ माह में शिशु बनकर जन्म लेता है। यानी कि अगर पंद्रह से सोलहवें दिन में अगर मतलब <clears throat> स्त्री और पुरुष का मेल होता है ना, तो वहाँ पे जो है ना कि अंड जो मतलब पक्का जो है, पक्का जो है वो कार्य करेगा। कार्य क्या करेगा कि मतलब नौ माह के बाद शिशु बनकर वो क्या लेता है, जन्म ले लेगा। मतलब अगर पंद्रहवें से सोलहवें दिन तक अगर दोनों का मेल हुआ तो, ठीक ना। आप लोग समझ गए होंगे ये कि किस तरह से ये हुआ। चलिए आप देखते हैं अड़ा में क्या है कि निषेचन नहीं होता है तो सत्रह से अट्ठाईसवें दिन तक यह निष्क्रिय हो जाता है। अगर निषेचन नहीं हुआ मतलब कि अगर ये सोलह से जो सत्रह दिन था, देखिए यहाँ पे आप लोग देखें पंद्रह से जो सोलह दिन था, मतलब इसके बीच में होना अनिवार्य, तभी जो है ये आ पाएगा, ये आ पाएगा। अगर इसके बीच में नहीं हुआ तो ये जो है नहीं आ पाएगा। क्यों नहीं आ पाएगा? क्योंकि इसके पहले जो है वो इसके माध्यम से है, रज्जु धर्म के माध्यम से आ, क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा, बाहर निकल जाएगा, शुक्राणु जो जाएगा, उसके बाद जो है वो जन्म नहीं ले पाएगा। यही देखिए इड़ा में कहा गया है कि निषेचन नहीं होता तो सत्ताईस से अट्ठाईसवें दिन तक यह निष्क्रिय हो जाता है। अट्ठाईस दिन बाद रजोधर्म से बाहर निकल जाता है और अट्ठाईस दिन के बाद जो है रजोधर्म से क्या होता है, बाहर निकल जाता है। यानी कि रजोधर्म मतलब आप लोग समझ गए होंगे। देखिए हिंदी में लिख देते, हो सकता है आप लोग नहीं समझ रहे हैं। चलिए ठीक, नौवां नंबर क्वेश्चन देखिए कि जनसंख्या नियंत्रण के लिए व्यवहार में लाए जाने वाले विभिन्न उपायों का वर्णन करें। तो देखिए जनसंख्या नियंत्रण करना, ठीक ना, तो प्राकृतिक विधि से भी होता है। प्राकृतिक विधि से देखिए क्या है कि अगर कुछ दिनों तक संभोग को रोक दिया जाए तब उस दौरान स्त्री की योनि में वीर्य का प्रवेश नहीं होगा। ये हो गया प्राकृतिक विधि, ये हो गया क्या, प्राकृतिक विधि। अब चलते देखिए हम लोग आगे, इसको कॉपी में आप लोग पूरा नोट कर लीजिएगा। फिर देखिए यांत्रिक विधि, यांत्रिक विधि भी आप लोग देखिए <clears throat> लिख लीजिएगा। यांत्रिक विधि में देखिए किसका उपयोग करते हैं, यांत्रिक विधि में देखिए ये चीज़ का उपयोग हम लोग करते हैं, ठीक ना, इसका उपयोग हम लोग करते हैं। बाकी देखिए सर्जिकल विधि में देखिए क्या होता है कि इसके अंतर्गत पुरुष नसबंदी किया जाता है, ठीक ना, सर्जिकल विधि में। अब इसके बाद देखिए सामाजिक जागरूकता, सामाजिक जागरूकता देखिए कि जनसंख्या वृद्धि का मानव समाज पर प्रभाव तथा इसके नियंत्रण के लिए विभिन्न साधनों के उपयोग का प्रचार समाज पत्रों, पत्रिकाओं, दूरदर्शन, पोस्टर या, या अन्य प्रचार के सशक्त माध्यमों द्वारा किया जाना अत्यंत आवश्यक है। हाँ, जनसंख्या नियंत्रण होना चाहिए, तभी हमारा देश जो आगे बढ़ सकता है। नहीं तो जिस तरह से अभी चाइना से आगे निकल गया है ना, पता चलेगा कि भारत अकेला ऐसा देश रहेगा जो कि पूरी दुनिया का आधा रहेगा। मान चलिए देखिए दुनिया में इतना आदमी तो भारत में आधा है, तो पूरा दुनिया में देखिए एक सौ पंचानवे देश है, ठीक ना, दुनिया में एक सौ पंचानवे देश है, तो अकेला देश आधा जनसंख्या रहेगा और बाकी में एक सौ चौरानवे देश रहेगा, <laughs> ऐसा हो जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। देखिए दसवां नंबर क्वेश्चन है, लैंगिक जनन संचारित रोग क्या है। इसको आप लोग जो है कॉपी में नोट कर लीजिएगा, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा हो गया है, हम दिखा दे रहे हैं आपको, आप लोग इसको जो है कॉपी में नोट कर लीजिएगा, ठीक ना। बाकी आपको आशा करते हैं कि समझ में आया होगा, और जो कुछ की समझाए नहीं है, जिसके बारे में बोल दिए हैं कि लघुत्तरीय क्वेश्चन में है, तो आप लघुत्तरीय क्वेश्चन देखिएगा तो वहाँ पे समझाया हुआ बहुत अच्छे तरीके से, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। और देखिए यहाँ पे कुछ कुछ जो चीज़ें थी जो कि समझाने लायक था, जो कि लघुत्तरीय में नहीं था, वो भी नहीं समझा पाए, क्योंकि थोड़ा सा वीडियो जो है घर में बना रहे हैं, ठीक ना। अब घर में बना रहे हैं तो दिक्कत तो होगा ही, इसलिए जो है इसलिए अच्छे से नहीं समझा पाए। जैसे देखिए ये आठवां नंबर क्वेश्चन था, इसको आप लोग देखिए समझना, अगर लड़की लोग हैं तो उसको समझना ज़रूरी है, लड़के लोग को भी समझना ज़रूरी होता है, ठीक ना। तो आप लोग इसको अच्छे से समझ लीजिएगा, खुद से भी पढ़िएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। ये देखिए नौवां नंबर भी क्वेश्चन समझिएगा ज़रूर आप लोग, लड़के लोग के लिए देखिए ये ज़्यादा ज़रूरी है नौवां नंबर क्वेश्चन, इसको आप लोग जो है अच्छे से समझिएगा, पढ़ के समझिएगा, ठीक है। और कॉपी में इसको नोट ज़रूर कीजिएगा। तो आप लोग को आशा करते हैं ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी अच्छे से मतलब समझ में आ गया होगा, और जो जो क्वेश्चन छूट गया है मतलब जो नहीं समझाए वो लघु उत्तरीय देखिएगा तो आपको वहाँ से समझ में आ जाएगा। जनन चैप्टर जो है मानव के लिए बहुत ही अत्यंत महत्वपूर्ण है और एग्जाम की दृष्टि से भी इंपॉर्टेंट है। तो इसको जो है आप लोग कॉपी में नोट करके जरूर रखिएगा और इसको बार बार जो है पढ़ते रहिएगा। तो अभी तक अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल पर नए हैं तो वीडियो देख के सिर्फ फ़ायदा ही मत उठाइए, थोड़ा सा मेरे लिए भी सपोर्ट कर दीजिए, क्योंकि जिस तरह से अभी वीडियो बना रहे जो शर्ट पहने हुए हैं वो पूरा भीग गया है, पूरा पसीना चल रहा है। आप देखिए वीडियो देखिए बन गया, बीस मिनट जो है बाईस मिनट ऐसे बिना पंखा में रहे गेट बंद करके, तो आप लोग जानते ही हैं कि कितना गर्मी लगता है। और हम अमीर नहीं है, मेरा मिट्टी का घर है, गर्मी लगता है बहुत, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।